मैं doctor Alpna Johri, associate professor in botany, JDB government girls college, Kota. आज का टॉपिक है इन्फ्लोरेसेंस। किसी भी प्लांट को डिस्क्राइब करते समय इन्फ्लोरेसेंस को डिस्क्राइब करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इन्फ्लोरेसेंस किस तरह की होती हैं और उनको कैसे पहचानेंगे, इसके विषय में मैं आज आपको बताऊंगी। इन्फ्लोरेसेंस या पुष्पक्रम, अर्थात इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस पर फ्लावर्स किस तरीके से अरेंज रहते हैं। तो ये तीन तरह की होती हैं, racemose type, cymose type and special type of inflorescence. Racemose के ये डिफरेंट टाइप्स हैं, सब टाइप्स हैं। रेसिमोस यानी इनडिटर्मिनेट टाइप, इसमें इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस बढ़ती रहती है और उस पर लेटरल साइड में फ्लावर्स डेवलप होते रहते हैं। तो सबसे पहले रेसिमोज में है रेसिम, जैसा कि फॉर एग्जांपल ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस, सरसों में आप देखते हैं, ये दिखाई दे रहा है, इसमें इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस बढ़ती जाती है ऊपर की तरफ, लेटरल साइड में फ्लावर्स डेवलप होते हैं और ये एक्रोपिटल मैनर में अरेंज्ड होते हैं। एक्रोपिटल मैनर का क्या मतलब है? यंगर टुवर्ड्स द एपेक्स, नीचे की तरफ ओल्डर फ्लावर्स होंगे और यंगर एपेक्स की तरफ होंगे। इसके बाद है panicle. Panicle is a compound raceme, यानी कंपाउंड रेसीम का क्या मतलब है? अगर इसी रेसीम में कई सारे रेसीम हों इन फ्लावर्स की जगह, तो ये क्या कहलाएगी? कंपाउंड रेसीम। मतलब एक फ्लावर की जगह ये पूरा इन्फ्लोरेसेंस है, इसी तरीके से एक फ्लावर की जगह ये पूरा इन्फ्लोरेसेंस है, ओल्डर इन्फ्लोरेसेंस नीचे की तरफ और यंगर इन्फ्लोरेसेंस ऊपर की तरफ। तो ये जो कंपाउंड रेसीम है इसको हम कहते हैं पैनिकल, जैसा कि आप देखते हैं केसिया फिस्टुला में। नेक्स्ट है स्पाइक। स्पाइक में क्या होता है कि जो इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस है उसी तरीके से सेम आगे बढ़ती रहती है, लेटरल साइड में फ्लावर्स होते हैं, बस यहाँ पर फ्लावर्स सेसाइल होते हैं। दोनों में क्या डिफरेंस है? यहाँ पेडिसिलेट फ्लावर्स हैं और यहाँ फ्लावर्स सेसाइल हैं। तो ये जैसा कि काइरेंथस में आपको दिखाई देगी इस तरह का इन्फ्लोरेसेंस। नेक्स्ट है स्पाइकलेट। जो स्पाइकलेट है वो भी एक तरीके से स्पाइक ही है, ये स्मॉल स्पाइक ही है, लेकिन इसके जो ब्रैक्ट्स हैं वो ड्राई ब्रैक्ट्स होते हैं।
इसके बाद है catkin. Catkin is a pendulous spike. Pendulous मतलब लटका हुआ, जैसे शहतूत में होता है, मोरस एल्बा में होता है, वही चीज़ है। आप देख रहे हैं ओल्डर फ्लावर नीचे की तरफ, यंगर फ्लावर एपेक्स की तरफ। ये इनकी डेलिकेट जो एक्सेस है, इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस, वो पेंडेंट होती है। नेक्स्ट है स्पेडिक्स। स्पेडिक्स जैसा कि बनाना में होता है, म्यूसा पैराडिसिएका में होता है, तो इसमें क्या होता है कि जो इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस फ्लैशी होती है, मोटी होती है, थोड़ी स्टाउट होती है और उस पर फ्लावर्स लगे रहते हैं। फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल होते हैं और इसके साथ ही वो कलर्ड ब्रैक्ट से, कलर्ड फ्लैशी ब्रैक्ट से कवर्ड होते हैं, that is called as spathe. Next है कॉरिम्ब। कॉरिम्ब में बिल्कुल इसी तरीके से इसको आप ध्यान में रखते हुए ही सारी इन्फ्लोरेसेंस देखेंगे। कॉरिम्ब में इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस ऊपर की तरफ बढ़ती रहती है, ओल्डर फ्लावर नीचे की तरफ है, यंगर फ्लावर एपेक्स की तरफ है, लेकिन जो ओल्डर फ्लावर्स हैं उनकी जो स्टॉक है वो इतनी लंबी हो जाती है कि सारे फ्लावर्स सेम लेवल पर आ जाते हैं। जो यंगर फ्लावर हैं उसकी लेवल में सारे फ्लावर्स आ जाते हैं, उसी हिसाब से इनकी स्टॉक की लंबाई होती है। तो इसको हम कहते हैं कॉरिम्ब, जैसा कि फॉर एग्जांपल आइबेरिस एमारा कैंडी टफ्ट में हमें इस तरह का इन्फ्लोरेसेंस दिखाई देता है। नेक्स्ट है अम्बल इन्फ्लोरेसेंस। अम्बल ये हाइड्रोकोटाइल में दिखाई देगा। इसमें क्या होता है कि जो इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस है वो कंप्रेस हो जाती है। ये एक्सेस मान लीजिए ऐसे कंप्रेस हो जाएगी, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक जगह पर कंप्रेस्ड एक्सेस है और ऐसा लगता है कि सारे फ्लावर्स एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं। इसको कहेंगे हम अम्बेल। और जो सारे ब्रैक्ट्स थे, ये सारे ब्रैक्ट्स हैं जिनकी एक्सिल से फ्लावर डेवलप हो रहे हैं, ये ब्रैक्ट सारे इसके चारों तरफ अरेंज हो जाते हैं, इन्वॉल्यूकर कहते हैं इनको। इसके बाद है कंपाउंड अम्बल। कंपाउंड अम्बल का क्या मतलब है? अगर कई सारे अम्बल अम्बल फॉर्म में अरेंज्ड हो जाते हैं तो उनको हम कहते हैं कंपाउंड अम्बल। यानी जैसे इसकी जगह एक अम्बल हो, इन सब की जगह एक एक अम्बल हो फ्लावर के, तो ये क्या कहलाएगा? कंपाउंड अम्बल। यहाँ आप देख रहे हैं इसी तरीके का दिखाई दे रहा है आपको। तो ये कंपाउंड अम्बल में कई सारे Umbels, small umbel, umbel form में अरेंज्ड है एंड ये चीज़ कॉल्ड एज अम्बेल्यूल। और ये सारे जो ब्रैक्ट्स हैं इनके चारों तरफ अरेंज होंगे। तो इसके बाद नेक्स्ट है कैपिटुलम। कैपिटुलम जैसा कि एस्टेरेसी फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ये, Asteraceae Compositae, for example Helianthus species. Helianthus में क्या होता है कि ये जो एक्सेस है, इसको ही देखिए आप, ये जो एक्सेस है ये ऐसे कंप्रेस्ड है और कंप्रेस होकर के ये फ्लैट हो गई है, फ्लैटेंड एक्सेस है, कंप्रेस्ड एंड फ्लैटेंड एक्सेस है और इसके जो ब्रैक्ट्स हैं वो चारों तरफ अरेंज हो जाएंगे, उस पर ऐसे चारों तरफ अरेंज हो जाएंगे और जो फ्लावर्स हैं वो सेसाइल होते हैं। ये वाला मान लीजिए इसको कंप्रेस कर दिया गया है तो ये इस तरह का स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। ये जो फ्लैटेंड पार्ट है जो इसको हम रिसेप्टिकल कहते हैं और यंगर जो फ्लावर्स हैं वो सेंटर में आ जाएंगे और ओल्डर फ्लावर पेरीफेरी की तरफ दिखाई देंगे, क्योंकि मान लीजिए इसको प्रेस करा तो जो यंगर फ्लावर है वो सेंटर में आएंगे और जो ओल्डर फ्लावर हैं वो पेरीफेरी की तरफ चले जाते हैं। नेक्स्ट है कैपिटेट, जैसा कि अकेसिया में, बबूल में आप देखते हैं। इसमें क्या होता है कि जो इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस होती है वो कंप्रेस होकर के बिल्कुल स्मॉल राउंडेड स्ट्रक्चर बनाती है, रिसेप्टिकल ना बना करके स्मॉल राउंडेड स्ट्रक्चर, जैसे पिन, पिन की नॉब होती है उस तरह का स्ट्रक्चर बनाती है और उसके ऊपर फ्लावर्स अरेंज होते हैं। नेक्स्ट है साइमोज इन्फ्लोरेसेंस। साइमोज इन्फ्लोरेसेंस में क्या होता है, जैसे ही फ्लावर डेवलप होता है उसके बाद इन्फ्लोरेसेंस एक्सिस की ग्रोथ स्टॉप हो जाती है और उसके नीचे से फिर फ्लावर डेवलप होते हैं। तो यहाँ पर जैसे सॉलिटरी है, सॉलिटरी में तो सिंगल ही फ्लावर होगा। सॉलिटरी दो तरह से हो सकते हैं, सॉलिटरी टर्मिनल या सॉलिटरी एक्सिलरी। सॉलिटरी टर्मिनल जब जो टर्मिनल बड है वो फ्लावर में फ्लावर डेवलप करती है, यानी प्लांट की टर्मिनल एंड पर फ्लावर होगा। जैसे for example argemone. Solitary axillary, जब सिंगल फ्लावर होता है और लीफ की एक्सिल में डेवलप होता है, यानी एक्सिलरी बड से फ्लावर डेवलप होता है, तो हम कहते हैं सॉलिटरी एक्सिलरी। तो इसमें है हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, यहाँ आप देख सकते हैं ये लीफ की एक्सिल में सॉलिटरी एक्सिलरी, ये सॉलिटरी टर्मिनल।
Monochasial cyme, dichasial cyme. Monochasial cyme में क्या होगा, जब एक फ्लावर डेवलप होता है और उसकी ग्रोथ स्टॉप हो जाती है एक्सिस की, नीचे से बड डेवलप होती है और फ्लावर डेवलप होता है। जबकि डाइकेजियल में क्या होगा, पहले जो फ्लावर डेवलप होगा और उसके नीचे फिर दोनों साइड, दोनों लेटरल साइड पर दो बड्स बनेंगी जो कि फ्लावर में बदल जाती हैं। तो इस तरीके से ये मोनोकेजियल, मोनो मतलब एक ही साइड, एक ही लेटरल साइड पर फ्लावर डेवलप होगा इसके नीचे। डाइकेजियल दोनों साइड। मोनोकेजियल में दो टाइप्स हैं, scorpioid and helicoid. Scorpioid ranunculus में होता है। इसमें क्या होगा, जैसे एक फ्लावर डेवलप हुआ, ग्रोथ स्टॉप हो गई, नीचे से एक दूसरा फ्लावर डेवलप होगा और इसके इस साइड से, यानी आप देख रहे हैं जो सक्सेसिव फ्लावर्स हैं, ये फर्स्ट है, सेकंड है, third, fourth, fifth, successive flowers जो हैं ऑल्टरनेट साइड्स पर डेवलप हो रहे हैं। इस फ्लावर की इस साइड पर डेवलप हुआ था तो इस फ्लावर की इस साइड पर, इस फ्लावर की इधर डेवलप होगा तो इधर इस फ्लावर के इस साइड डेवलप होगा नीचे की तरफ। तो ये जो सक्सेसिव फ्लावर्स हैं अगर ऑल्टरनेट साइड्स पर डेवलप हो रहे हैं तो ये कहलाता है scorpioid cyme. Helicoid cyme heli, heliotropium में होता है ये। इसमें क्या होता है, जैसे एक फ्ला-, जब फ्लावर डेवलप होता है तो उसके जो सक्सेसिव फ्लावर्स हैं वो उसके एक ही तरफ डेवलप होते हैं। जैसे फर्स्ट फ्लावर ये है तो इसके एक साइड सेकंड फ्लावर डेवलप हुआ, एक ही साइड डेवलप हुआ और इसके सेम साइड पर फिर थर्ड फ्लावर होगा, फिर इसी सेम साइड पर फोर्थ फ्लावर डेवलप होगा, सेम साइड पर फिफ्थ फ्लावर डेवलप होगा। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा आप लोगों को। इसके बाद नेक्स्ट है मोनोकेजियल के बाद डाइकेजियल साइम। डाइकेजियल जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, दोनों तरफ, दोनों लेटरल साइड पर फ्लावर डेवलप होंगे मेन फ्लावर के नीचे। तो नेरियम में होता है ये, इस तरीके से आप देख रहे हैं कि डाइकेजियल में जैसे फर्स्ट फ्लावर यहाँ डेवलप हुआ, उसके नीचे दोनों साइड सेकंड फ्लावर डेवलप होगा, फिर सेकंड के दोनों साइड थर्ड फ्लावर डेवलप होगा। तो जो ग्रोथ स्टॉप हो जाती है मेन एक्सेस की फर्स्ट फ्लावर के डेवलप होते ही, लेकिन नीचे से फिर बड्स डेवलप हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं फर्स्ट और दोनों साइड ये सेकंड फ्लावर और सेकंड के दोनों side third flower. Polychasial cyme जैसा कि कैलोट्रोपिस में होता है। पॉलीकेजियल में क्या होगा, जैसे मोनोकेजियल में एक ही साइड फ्लावर डेवलप हो रहा था मेन फ्लावर के, डाइकेजियल में मेन फ्लावर के दोनों लेटरल साइड पर फ्लावर डेवलप हो रहा था। अब पॉलीकेजियल में जो मेन फ्लावर है उसमें उसके नीचे दो से ज़्यादा लेटरल साइड्स में, लेटरल्स में फ्लावर डेवलप होगा। तो यहाँ आप देख रहे हैं, ये देखिए फर्स्ट फ्लावर है, ये फर्स्ट फ्लावर और फिर ये सेकंड, सेकंड फ्लावर है ये, दो से अधिक, one two three four, four ये डेवलप हुए, जैसे दो से अधिक होने चाहिए। फिर इस फ्लावर के नीचे वापस से जो थर्ड फ्लावर है ये डेवलप हुए, इसी तरीके से थर्ड फ्लावर ये डेवलप हो रहे हैं, थर्ड वाले ये। तो फिर इनके आगे फिर वापस से सक्सेसिव जो फ्लावर्स हैं इसी पैटर्न में डेवलप होंगे। इसके बाद है स्पेशल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस। ये तीन तरह के होते हैं, साइथियम, वर्टिसिलेस्टर एंड हाइपेंथोटियम। तो साइथियम इन्फ्लोरेसेंस ये यूफोर्बिया स्पीशीज़ का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। इसमें क्या होता है कि जो, अम, मेल और फीमेल फ्लावर्स दोनों ही नेकेड होते हैं, मतलब उनमें पेरियंथ नहीं पाए जाते हैं, और जो टर्मिनल, अम, बड है वो फीमेल फ्लावर बनाएगी, सिंगल फीमेल फ्लावर बनाएगी, और उसके चारों तरफ कई सारे मेल फ्लावर्स होते हैं। तो ये जो सिंगल, अ, टर्मिनल फ्लावर है ये नेकेड है, केवल ओवरी इसमें दिखाई दे रही है आपको, यानी फीमेल है, और बाकी मेल फ्लावर्स में खाली स्टेमन के जैसे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, यानी एक छोटी सी पेडिसल होती है, उसके ऊपर फिलामेंट और एंथर लोब्स, बिल्कुल जैसे एक स्टेमन का स्ट्रक्चर होता है उसी तरीके का होता है। इसी तरीके से इसमें जैसे एक पिस्टल का स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल उसी तरीके से होता है। दोनों में पेडिसल पाए जाते हैं, इसलिए ये अलग-अलग फ्लावर्स हैं। तो अगर इसको हम देखेंगे फ्लावर को, तो ये ट्राइकार्पलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी से बना हुआ होता है, और ये सभी मेल और फीमेल फ्लावर एक कप शेप्ड इन्वोल्यूकर में घिरे होते हैं, सराउंडेड होते हैं उनसे। ये कप शेप्ड स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये एल एस दिखाया गया है एक तरीके से, इसको मैंने सेक्शन इसका दिखाया है। इसके बाद है नेक्स्ट वर्टिसिलेस्टर इन्फ्लोरेसेंस, जो कि एक और स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है। ये हमें ऑसिमम स्पीशीज़ में, लैबिटी फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनमें मिलता है, जिसमें ऑसिमम एक एग्जाम्पल है, तुलसी। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये एक्सेस है, इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस। इन्फ्लोरेसेंस एक्सेस पर ऑपोजिट डेकासेट मैनर में लीव्स लगी होती हैं, यानी नोड और इंटरनोड होंगी एक्सिस पर, नोड्स पर ऑपोजिट डेकासेट मैनर में लीव्स लगी होंगी, और हर लीफ की एक्सिल में एक साइम प्रेजेंट होता है। तो अगर हम एक नोड का, ये नोड है मान लीजिए, अगर हम एक नोड को देखें तो इसमें जो फर्स्ट फ्लावर है ये है फर्स्ट फ्लावर, और फिर सेकंड फ्लावर ये दिख रहे हैं आपको दोनों, यानी फर्स्ट फ्लावर के दोनों साइड स्कॉर्पियोइड साइम मैनर में फ्लावर्स अरेंज होंगे।
तो ये फर्स्ट फ्लावर, फिर सेकंड फ्लावर, सेकंड फ्लावर के बाद फिर थर्ड फ्लावर, फिर फोर्थ फ्लावर, यानी स्कॉर्पियोइड मैनर में है। इसी तरीके ऐसे एक साइड और दूसरी साइड भी सेम ऐसे है, लेकिन ये इतना कॉम्पैक्ट, इतना कंडेंस्ड होता है ये कि हमें ऐसा लगता है कि सब एक ही जगह से निकल रहे हैं सारे फ्लावर्स, लेकिन एक्चुअल में वो जो कंडीशन होती है वो ये होती है। नेक्स्ट है हाइपेंथोडियम, जो अगेन एक स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है और ये फाइकस स्पीशीज़ में पाया जाता है, जैसे गूलर, बरगद। तो इसमें आप देख रहे हैं कि एक अनशेप्ड स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है। ये एक फ्लैशी रिसेप्टिकल होता है जो कि ऊपर की तरफ, ये पूरा जैसे अनशेप्ड स्ट्रक्चर है और हॉलो है और ऊपर एक एपर्चर है, माइन्यूट एपर्चर होता है, ओपनिंग होती है, और इस फ्लैशी रिसेप्टिकल पर अंदर ये कैविटी दिख रही है, मेल और फीमेल फ्लावर्स लगे होते हैं, यानी यहाँ भी फ्लावर यूनिसेक्सुअल हैं। और ये देखिए मेल फ्लावर्स जो हैं ओपनिंग की तरफ यानी ऊपर की साइड और नीचे की तरफ फीमेल फ्लावर्स डेवलप होते हैं। Thank you.